आप हमें बताइए कि mohabbatein के म्यूज़िक के लिए आदित्य चोपड़ा ने आपको क्या निर्देश दिए थे?
सबसे पहले उन्होंने ये बात की थी की थी कि जो लास्ट फिल्म हम लोग ने की थी Dilwale Dulhania, will have to live up with that standard, he said, क्योंकि comparisons are going to be there, people are going to talk about that music and this music also. तो वो बात को दिमाग से निकाल के हमको फिर से काम करना है, शुरू करना है, और ये भी नहीं सोचना है कि हम हम लोगों को उससे कंपेयर किया जाएगा, क्योंकि हमको काम अच्छा करना है।
इससे पहले आपकी दो फिल्में कुछ कुछ होता है और दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे, दोनों दिवाली पर रिलीज़ हुई थी और अब mohabbatein भी दिवाली पर रिलीज़ हो रही है, इसका क्या सिग्निफिकेंस है?
एक तो दिवाली में छुट्टियां होती हैं, मैक्सिमम ऑडियंस मिलती है, प्लस क्या होता है कि मेंटली सारा प्रोडक्शन और आर्टिस्ट सब सबके दिमाग में बात रहती है कि ये फिल्म ये ड्यूरेशन में कंप्लीट हो जानी चाहिए, तो सब लोग उस गोल को लेके चलते हैं, तो वो सारी बातें उस दौरान सेटल हो जाती हैं। हम लोगों को भी मालूम होता है कि ये फिल्म दिवाली में आएगी तो म्यूज़िक वाले भी लग जाते हैं, आर्ट डायरेक्टर भी लग जाते हैं, आर्टिस्ट भी लग जाते हैं, और वो लोग खुद भी इस तरह करते हैं। और सबसे बड़ी बात है कि दिवाली बहुत बहुत शुभ त्यौहार है। श्री रामचंद्र जी हमारे चौदह साल के वनवास के बाद लौटे थे, तो इससे बड़ी खुशी की कोई बात ही नहीं हो सकती और उनके लिए बड़ा शुभ भी है ये।
और मैं आपको एक बात और बता दूं, इसके नेक्स्ट साल भी हमारी जो पिक्चर आ रही है Kabhi Khushi Kabhie Gham by Karan Johar is also on the week of Diwali.
As you know, ये हमारा दिवाली स्पेशल एपिसोड है ब्लॉकबस्टर का और हम अपने दर्शकों के लिए इसे बहुत ही स्पेशल बनाना चाहते हैं, इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि आप mohabbatein का एक गाना गाकर सुनाएं हमें।
हम्म, देखिए इसमें क्या है ना, मुझे वो थोड़ा लता जी का फील याद आ रहा है जब ये गाना गाया था उन्होंने, वो रिहर्सल के मूड में आई थी और बोले मैं टेक करती हूँ और मैं पूरा गाना गा के जाती हूँ, और इतना अच्छा गाया। मैं आप अगर मेरी जगह होते तो आपको ऐसा लगता है कि शायद वो तीस साल की या पैंतीस साल की हैं, इतना अच्छा उन, उनकी वॉइस की क्वालिटी और रन थ्रू गाया उन्होंने गाना। मैं तो उनका वन फिफ्थ वन फोर्थ भी नहीं गा सकता हूँ।